रोगस्टे देशनी आन बान शान माटे सर्वोच बलिदान आपनार वीर सैनी को सिवाई एवा घणा सेनानियों हता कि जे वार स्ट्रेटेजिक माटे महत्व पुर्ण भूमी का निभावी ने भारत नी अखंडित्तानू रक्षन करियो हतु आजी आवाजी एक एरफोर्स ना ज्याबाज ओफिसर साथे रूबरू करावा जही रिया छे जिमने कारगेल युद्ध वखते ओपरेशन पराक्रम माँ भागली दो हतो आने खुब महत्वानी भूमी का निभावी हती 26 जुलाई एकारगेल विजय दिवस उजवामा आवियो आने हाल 15 ओगस्ट देश ने दुनियामा उजवामा आविरेईुशे तेरे देश पोताना बहादुर सैनिकोना बलिदान ने क्यारे भुली शक्तो न थी वर्ष ओग्णिसुन अवालूना युद्ध मा गुश्रात ना सूरश शहर मा रहता हरेन घांदी एपण महत्वनु युगदा ना प्यूशे तेओ अधार वरशनी नानी वये जवायू सिना मा जूडाया हता अनि कार्गिल युद्ध मा ओपरेशन पराक्रम मा शामेल हता युद्ध समय आदेश मरता नी साथेज पैरल कपड़े वर स्ट्रेटेजिक लोकेशन पर पहुँचिया हता अनि पोता नी जवाबदारी निभावी हती तेवे बसुपचास थी वदू एरफोर्स ना जवारों नी साथे हत्यारों नी संभाड़ पर राखी हती कार्गिल युद्ध मा लोकेशन पर रडार नी एवी सुरक्षा राखी के एक पर पाकिस्तानी एरक्राफ्ट भारतिय हवाई सीमा मा फर्की शक्यानों होता कार्गिल विजोई ना पच्चिस वर्ष पूर्ण थता इंडिया न्यूस द्वारा मोड महिसागर जिलाना लुना वाडाना वतनी अने सूरत ने कर्म भुमी बनावनार पूर्व एरफोर्स ऑफिसर हरेन कुमार घांधी साथे खास वाच्चित करिया दी जिमा ते ओए एरफोर्स जोईन करवा पाच्चरनी कहानी साथे युद समयनी किटलिक महत्वनी वातो कहीशे इस साल में जो एक सबसे बड़ा स्टिसफेक्शन गर्व और जो एक प्राउड फिल सके ऐसा एक अवसर मिला था वो था कारगिल यूद और कारगिल यूद जब हमें उदर जाने को मिला तो हमें पता हमें ऐसा फिल हुआ कि जिस वज़े से हमने वर्दी पहनी थी साइद वो गड़ी आ चुकी है और पुरी खुशी से और पुरे जोशे हमने कारगिल यूद में भाग लिया था यूद जैसे स्तिती में एक जो अपरेशन लोकेशन होता है उस लोकेशन पे हमने कम से कम साड़े चार से पांच महीने गुजा रहे थे और वो साड़े चार से पांच महीने का जो समय था मेरे लिए मैं यह मानता हूँ कि पुरी 23 साल की जो सर्विस की थी उसका सबसे बहतेरिन अगर कोई समय रहा था कि जहां पर हमें खुद तसली मिली थी तो वो समय था कारगिल यूद वाला समय इंडिया न्यूस साथी नी वादचीत मां हरेन घांधी जणावी हतो कि हूँ एरफोर्स ना रडार यूनीट साथ हतो जेते समय अमने आदेश मड़ी हतो कि स्ट्रेजिक वर्ड लोकेशन पर जवानू शे आदेश मरतानी साथेश अमें पहरेल कपडेज वर्ड लोकेशन पर पहुचिया हता मारी जवाबदारी हती क्या खा एरफोर्स नी अंदर जी रडार यूनीट मां बस्तु पचास ती पण वधारे जवानों अने ओफिसर काम करता हता इमनी फिजीकल फिटनेश सतर ट्रेनिंग वैपन ट्रेनिंग सहीत वर्ड जेटली सिचुएशन नी अं अरजंसी आवे तो तेनों सामनों करवोत टेनी ट्रेनिंग पन्ट हूं आप तो हतो कारगिल यूद्ध मारा माटे और विसमर्णिय एक अध्याइश है यह जो मिशन पर परक्रम है यह जो मैडल आप देख रहे हैं यह पहला मैडल है ऑपरेशन वीजे यानि के करगिल यूद्ध के दूसरा जो मैडल है ऑपरेशन परक्रम है तो आपको पता होगा कि एक करगिल तो हमने जीत लिया वट उसके देर दो साल के बाद पाकिस्तान ने एक और बारत को कहीं न कई डिस्टरप करने का कोसिस किया था और त्रासवादियों को स्पेशली ट्रेंड देके संसथ के अंदर गुसा के पार्लामेंट पर एटेक किया था और इस एटेक के बाद पुरा देश जिस तरह से गुसाय हुआ था हमारी तीनों हमारी सेना की ना सिर्फ एटेक करने की बट इसलमाबाद तक पहुंच जाने की पुरी फुल प्रूफ योजदा बना ली थी बट ये जो योजदा थी उसकी लास्ट जो मोहर लगने थी प्राइमिनिस्टर अडल बियारे बाचवाई जी के द्वारा वो नहीं लगी थी तो बाद में हमे यह पता चला और अभी इस वज़े सभज में आ रहा है कि वाचवाई जीते साइद मोहर नहीं लगा के कुछ अच्छा ही किया था हमारे देश के लिए कारगिल युद्ध दर्म्यान देश नी आर्थिक राजधानी मुंबई औने बॉंबे हाई पर पाकिस्तानी एरक्राफ ना द्वारा हवाई हुमलानू जोखम हतु जिना मिलिटरी इन्पूट्स होवा थी एसमे वायू से नाय दीव ना दर्या काठे रडार गोठव यहतु कारण के मुंबई पोहँशवा गुश्रात ना दर्या काठा पर थी पसार थवो पड़े रडार ना संचालन माटे ना यूनीट ना सभियों नी फिटनेस जाणवनी नी अने रडार नी सुरक्षा नी तमाम जवाबदारी मारी पास जहती इसमे रडार ना कारणे पाकिस्तानी एरक्राफ्ट भारती य हवाई सीमा मा फर्की पन शक्या नहता